हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है रिलेटिंग Variation And Competition, यानी आज की वीडियो में हमने Variation और competition के दरमियान रिलेशनशिप मालूम करना है। तो अगर हम बात करें Variation की, तो Variation स्पीशीज़ में भी हो सकती है, पॉपुलेशन में भी हो सकती है और जेनेटिक Variation भी हो सकती है। तो आज की वीडियो में हम जेनेटिक Variation की बात करेंगे। तो जेनेटिक Variation का क्या मतलब है? जेनेटिक Variation कहते हैं genetic differences among individuals of the same species, यानी जब सेम स्पीशीज या एक जैसी स्पीशीज के दरमियान जीन्स में या जेनेटिक लेवल पे डिफरेंस या फ़र्क पाया जाता है तो उसको कहा जाता है Variation या जेनेटिक Variation। तो इसके लिए हम अपने सामने यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे बटरफ्लाई की स्पीशीज़ ले आए हैं। तो ये क्या है? ये सेम स्पीशीज़ हैं, यानी कि ये मेंबर्स हैं सेम स्पीशीज़ की, लेकिन इनके दरमियान जीन्स में जब डिफरेंस पाया जाता है, यानी जीन्स क्या है, जो हमारा विरासती मादा है, एक ऐसी चीज़ जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफ़र होती है, जिसको हम विरासती मादा या जेनेटिक मटेरियल कहते हैं, जिसके बारे में हम अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो जब जीन्स में डिफरेंस आ जाता है तो जो स्पीशीज़ होती हैं उनमें Variation आ जाती है, यानी तब्दीली आ जाती है। तो कुछ स्पीशीज़ में कुछ खसूसियात पाई जाती हैं, कुछ, कुछ स्पीशीज़ में Variation की वजह से मुख्तलिफ खसूसियात पाई जाती हैं। और अगर हम बात करें competition की, तो competition किसे कहा जाता है? Competition यानी मुकाबला करना। तो competition होता है कॉन्टेस्ट बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के दरमियान फूड यानी खुराक के लिए, स्पेस यानी जगह के लिए और एयर यानी हवा के लिए जब कॉन्टेस्ट या मुकाबला होता है तो उसको हम कहते हैं competition। तो इसके लिए हम अपने सामने एक तस्वीर ले आते हैं और इस तस्वीर की मदद से competition को समझने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पे हमें बटरफ्लाइज की स्पीशीज़ नज़र आ रही हैं जो कि इन दरख्तों पे रहती हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, बटरफ्लाइज की जो पॉपुलेशंस हैं उनके दरमियान competition होगा फूड के लिए यानी खुराक के लिए और स्पेस के लिए यानी रहने की जगह के लिए। तो competition जो होता है वो विद इन स्पीशीज़ भी होता है, यानी स्पीशीज़ के अपने दरमियान भी होता है और मुख्तलिफ स्पीशीज़ के दरमियान भी फूड, स्पेस और एयर के लिए competition होता है। तो अगर बात की जाए competition और Variation की, तो इनका आपस में गहरा ताल्लुक है यानी रिलेशनशिप है। तो अब हम competition और Variation के दरमियान रिलेशनशिप मालूम करने के लिए यहाँ पे अपने सामने ये तस्वीरें ले आते हैं, इमेजेस ले आते हैं और यहाँ पे समझते हैं कि किस तरह से Variation और Competition का आपस में रिलेशनशिप है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे येलो कलर की बटरफ्लाई की स्पीशी है और यहाँ पे ब्राउन कलर की बटरफ्लाई की स्पीशी है। तो इनमें जब वेरिएशंस होती हैं, यानी जब जेनेटिक वेरिएशंस होती हैं, तो इसका मतलब है कि जीन्स में डिफरेंसेस आ गए हैं, फ़र्क आ गए हैं और अब इन दोनों में, यानी इन दोनों तरह की जो बटरफ्लाइज की टाइप्स हैं, इनमें आपस में फ़र्क पाया जाएगा। तो जो जेनेटिक वेरिएशंस होती हैं वो पास करती हैं, यानी वो मुंतकिल होती हैं पेरेंट से ऑफ स्प्रिंग में। अब जब इनसे न्यू जनरेशन बनेगी तो उनमें भी वो खसूसियात आएंगी। तो यहाँ पे इस एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें येलो और ब्राउन कलर की बटरफ्लाइज नज़र आ रही हैं। तो इनमें जो इंडिविजुअल्स होंगे, यानी इनमें से जो टाइप ए, एक टाइप ऐसी होगी जिसके अंदर बहुत ज़्यादा खसूसियात अच्छी वाली होंगी, यानी जिस माहौल में ये दोनों टाइप्स रह रही हैं तो इसमें जो यहाँ पे तस्वीर में हमें ब्राउन कलर की पॉपुलेशन नज़र आ रही है, ये क्या है, ये बटरफ्लाइज जब बहुत छोटी होती हैं तो वो लार्वा कहलाती हैं। तो लार्वा के बाद ये फिर इस फॉर्म में, इस शक्ल में आ जाती हैं। अब जिन बटरफ्लाइज के अंदर उस माहौल में रहने के लिए ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक, ज़्यादा खसूसियात होंगी तो उनकी आबादी वहाँ पे बढ़ेगी। तो यहाँ पे जो ब्राउन कलर की टाइप है उनमें उस जगह पे रहने के लिए बहुत ज़्यादा खसूसियात पाई जाती हैं, यानी इनके अंदर जो जीन्स हैं उसमें बेनिफिशियल एडाप्टेशंस है। एडाप्टेशन का मतलब होता है अपने आप को उस माहौल के मुताबिक ढालना, यानी इसके अंदर अपने आप को उस माहौल में ढालने की, उस माहौल में रहने की ज़्यादा खसूसियात हैं as compare to yellow species या येलो टाइप्स। तो इसका मतलब है कि Variation की वजह से वो वाले इंडिविजुअल्स, वो वाली टाइप्स जो हैं वो ज़्यादा अच्छे तरीके से कंपटीशन कर सकती हैं या मुकाबला कर सकती हैं दूसरी टाइप्स का। तो क्योंकि यहाँ पे जो ब्राउन कलर की बटरफ्लाइज हैं इनके अंदर ज़्यादा खसूसियात हैं, ज़्यादा अच्छी जो Variation है वो हुई है, इसलिए इस ख़ास जगह पे कौन सी पॉपुलेशन इंक्रीज करेगी, ब्राउन कलर की जो बटरफ्लाइज हैं उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, क्योंकि वो अच्छे तरीके से compete कर रही हैं दूसरी बटरफ्लाइज से। तो इस तरह से Variation और Competition में आपस में रिलेशनशिप पाया जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस किया रिलेटिंग Variation And Competition के बारे में।